असलम अलेकूम स्वीट कॉन तो हम सभी को पसंद होते हैं लेकिन मार्केट जैसे स्वीट कॉन घर पर नहीं बन पाते हैं इसलिए मैं आज आपके लिए एक रेसिपी लेके आई हूँ इस रेसिपी के लिए तीन कॉन लिए हैं मैंने इनको छोटे-छोटे टुकडों में काट लिया हैं सबसे पहले प्रेशर कूकर में कॉन को जमा देंगे प्रेशर कूकर में इतना पानी डालेंगे कि कॉन अच्छे से पानी में तूप जाएं इसमें एक कब बॉइल मिल्क डालेंगे साथ में दो चम्मत चीनी डालेंगे एक बटर का क्यूब भी डाल देंगे अब प्रेशर कूकर की लिट लगाकर चार से टी ले ले लेंगे अब हम कौन का मसाला बनाएंगे इस मसाले को कौन पर भी लगा सकते हैं और चाट में भी डाल सकते हैं एक पैकिट मेगी मसाला लेंगे आदा जम्मच चाट मसाला लेंगे आदा जम्मच सेंधा नबक लेंगे इन पीनो मसालो को अच्छे से मिक्स कर लेंगे साथ में कटा हुआ निम्मू भी रख देंगे कौन के बोईल होने पर ये मसाला कौन पर लगा कर सरुख कर सकते हैं इसी मसाला के साथ कौन चाट बनाएंगे एक बाउल में कौन डालेंगे बारी कटा हुआ प्यास डालेंगे कटा हुआ टमाटर डालेंगे कटीवी खीरा ककड़ी, हरी मिर्चे और धनिया पत्ते डाल देंगे अब हमारा तयार किया हुआ मसाला डालेंगे अब इस चाट पर निम्मू का रस डाल कर चाट को सरु कर देंगे झालेंगे झालेंगे